हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस, आप लोग गुलाब की पत्तियों को देखकर, पंखुड़ियों को देखकर समझ गए होंगे कि आज हम गुलाब से रिलेटेड कोई रेसिपी लेकर के आए हैं, जो कि ये हमारे शरीर को ठंडक देती है। इसे कई प्रकार से हम यूज़ करते हैं मिठाई वगैरह में और काफ़ी अच्छी होती है। ये हमारे काफ़ी बीमारियों में भी फ़ायदा करती है, जैसे कि कब्ज़ वगैरह है, हाजमा ठीक करती है। तो चलिए आज हम इससे बनाते हैं gulkand. तो ये हमारे घर के ही गुलाब थे और इन gulkand बनाने के लिए आप देसी गुलाब का ही इस्तेमाल करें, क्योंकि उसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है, तो वो ज़्यादा अच्छा होता है। तो आज हम gulkand आपको बनाना बताएंगे। तो देखिए इस तरह से जो गुलाब के अंदर इम्प्योरिटी होती है, यानी गुलाब के डंठल वगैरह होते हैं, वो हटा देने हैं, सिर्फ हमें पंखुड़ियाँ पंखुड़ियाँ लेनी है। देखिए ता, ताज़े गुलाब की हम आपको बताएंगे आगे चल के, जब हमें ताज़े गुलाब मिल जाएंगे, क्योंकि अक्सर करके ताज़े गुलाब नहीं मिलते हैं, पंखुड़ियाँ ये सब कहीं मिल जाती हैं। तो आप इजली इजी ढंग से पा सकते हैं पंखुड़ियाँ, क्योंकि आप किसी भी किराना के स्टोर पर चले जाइए, आपको ये मिल जाएंगी ईज़िली। तो इस तरह से हम साफ़ कर लेंगे और देखिए आप चलिए इसे हम माप लेंगे। गाइस, ये बच्चों का दिमाग भी बहुत अच्छे से बढ़ाती हैं और अगर आपने इसकी ड्रिंक वगैरह बना करके पी ली एक बार तो गर्मी में काफ़ी रिफ्रेशिंग लगता है पीने के बाद में, आप फ्रेश फ्रेश फील करेंगे। तो चलिए देखते हैं इन गुलाब की पंखुड़ियों को हम करेंगे क्या, मापेंगे। तो देखिए इस तरह से हम थोड़ा सा करते हुए, ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा करते हुए, देहाती भाषा में बोले तो इसको रोड़ना कहते हैं शायद, I think हमें मालूम नहीं है। तो उसी तरह से निकाल देंगे। ये देखिए इस तरह से करके निकालेंगे, नीचे नीचे जो डस्ट होगी या गंदगी होगी वो बच जाएगी। जैसा कि आप ये देख सकते हैं, जैसे कि जिस टाइम इसके बीज होते हैं गुलाब के अंदर और डस्ट होती है या कोई पत्ती ही टूट जाती है तो वही रह जाता है। तो देखिए उसका एक तरीका और, इस तरह से चावल छानने वाली छलनी ले लेंगे, उससे भी हम छान देंगे तो महीन पार्टिकल्स जो हैं धूल मिट्टी वाला वगैरह है तो ये सब गिर जाएगा। देखिए इस तरह से गिर जाता है। तो ये देखिए, तो सारा कुछ साफ़ कर लेंगे अच्छे से और अच्छे से फिर बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि हमें इसे कैसे बनाना है। अब ये हम ऐसे धीरे धीरे करके सारी कुछ साफ़ कर लिए हैं और अपनी कटोरी से इसको हमने माप लिया है। तो आप देख सकते हैं फुल भर के कटोरी हमारी है गुलाब की पत्तियाँ, ड्राई गुलाब की पत्तियाँ। तो चलिए ये देखिए हम डाल देते हैं अपने एक पैन में डाल लेते हैं, ठीक है। और इस तरह की देखिए सफ़ेद रेड रेड कलर की निकल रही है अच्छे से। तो चलिए अब इसको हम क्या करते हैं, इसमें देखिए हम ऐड करेंगे चीनी। देखिए, जितनी हमारा गुलाब की पंखुड़ियाँ थी उतनी हमने चीनी ली है, यानी एक कटोरी एक कटोरी हमारी गुलाब की पंखुड़ियाँ थी तो हमने हाफ कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। और स्पून से देखा जाए तो हमने आठ स्पून लिया हुआ है चीनी, टेबल स्पून। और ऐसे देखा जाए तो हमने पौन कटोरी चीनी ली हुई है, क्योंकि थोड़ा सा मीठा पसंद करते हैं हमारे यहाँ, क्योंकि सिंपल कोई नहीं खाता है, शरबत वगैरह बनता है या मिल्क शेक वगैरह, तभी ये यूज़ किया जाता है खाने पीने के लिए। तो ये देखिए, जितना हमने चीनी ली थी उतने हिसाब से हम पानी ले लेंगे, यानी हमारा हाफ कटोरी, पौन कटोरी चीनी थी तो हमने पौन कटोरी पानी ले लिया और उसको चढ़ा दिया है फ्लेम पर। तो इसे ज़्यादा नहीं कुक करना है, सिर्फ उतना कुक करना है कि हमारी चीनी जो है वो मेल्ट हो जाए। देखिए, ये हम आजकल की तरह बनाना बता रहे हैं, जैसे कि इंस्टेंट होता है कि बस हमें चाहिए तो तुरंत बन गया, तो बस इस प्रोसेस में वही होता है कि आप तुरंत इसको खाना शुरू कर सकते हैं। तो इसलिए तो ये देख सकते हैं चीनी मेल्ट होने लगी है और देखिए पत्तियों ने भी अपना कलर छोड़ना शुरू कर दिया है हमारी चाशनी में। तो इसको हमारी चाशनी क्या मतलब सारी चीनी मेल्ट हो चुकी है अच्छे से और पत्तियां भी देखिए श्रिंक हो चुकी हैं। तो इनको क्या करेंगे हम 20 से 30 मिनट के लिए छोड़ देंगे ऐसे ही, जिससे कि जो पत्तियां हैं ना वो सारा चीनी को ऑब्जॉर्ब कर लेंगी, यानी सारी चाशनी को सोक कर लेंगी, जिसकी वजह से पत्तियां अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगी। ठीक है, तो उनको हमें बनाने में अच्छा लगेगा। तो ये देखिए इस तरह से कवर करके छोड़ देंगे हम। तो देखिए हमारा हो गया लगभग लगभग 20 मिनट। तो आप देख सकते हैं पत्तियां हमारी कितनी बढ़िया खिली खिली सी लग रही हैं और इन्होंने काफ़ी जूस को सोक कर लिया है, तो काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी हैं। तो इनको अब हम क्या करेंगे, फिर से पकाएंगे। तो हमें उतना पका लेना है, पूरा अच्छे से कुक कर लेना है। देख सकते हैं ये अच्छे से कुक होने लगा है। तो इसको ठीक करने तक कुक करेंगे। गाइस ये बना बनाना तो सिर्फ दो मिनट का काम है, बहुत टाइम नहीं लगता है इसमें। थोड़ा सा हमने कहा अच्छे से ट्रिक बता दें तो कलर देख सकते हैं कितना अच्छे से कलर आया हुआ है। और आप चाहते हैं थोड़ा सा और रेड आए तो आप रेड फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम सिंपल ऐसे ही रखेंगे। तो देखिए हमारा बन चुका है। तो इसमें हम थोड़ा सा नारियल डालेंगे, ये इसलिए क्योंकि नारियल का टेस्ट हमको इसमें बहुत पसंद आता है, हमने घर में इसी तरह से बनाते हैं। तो ये देख सकते हैं बहुत अच्छे से कुक हो चुका है और थोड़ा सा हम इसको लिक्विड ही बनाएंगे, ड्राई बहुत नहीं करेंगे, मगर आप चाहें तो आप ड्राई कर सकते हैं। एक बात और गाइस हम बताएं, हमारा बन चुका है एक, और इसे हम फ्रिज से बाहर रख करके ढाई से तीन महीने तक यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और इसे फ्रिज में रख करके छः से सात महीने आराम से हम यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं हो सकता। तो देखिए आप देख सकते हैं ये हमारा ठंडा होके देखिए कितना थिक लग रहा है। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।